तो फ्रेंड्स, सन 2023 को सरकार ने मोटा अनाज वाला मिलेट ईयर घोषित किया है। बढ़ते हुए समय के साथ आने वाले समय में हेल्दी ईटिंग पैटर्न में Millets का यानी मोटे अनाज का बहुत ही अच्छा रोल है। मोटा अनाज मतलब ज्वार, बाजरा, रागी इत्यादि। तो इसके कुछ चार खास बातें आपके साथ आज मैं शेयर करना चाहती हूँ। मैं doctor Deepika Mundada, physician from Nashik. Number एक है at the level of gut. Yes, आंतड़ियों के लेवल पर भी मोटा अनाज कुछ स्पेशल काम करता है। इसका मतलब गट डिसबायोसिस को ये अच्छा रखता है, हेल्दी बैक्टीरिया को ये अच्छा बढ़ा के रखता है और जो हार्मफुल बैक्टीरिया है जैसे ई कोलाई, एंट्रोकोकाई, इनका नंबर हमारी आंतड़ियों में कम करता है। ऐसा माना जाता है कि गट हेल्थ का बीमारियों से बहुत ही गहरा रोल है। आने वाले कुछ समय में साइंटिस्ट गट और बीमारी का रिलेशन ही स्टडी करने वाले हैं, स्पेशली डायबिटीज़, ओबेसिटी और कोलेस्ट्रॉल। मतलब अच्छी आंतड़ियाँ, अच्छा खाना पीना, आंतड़ियों में अच्छे बैक्टीरिया अगर पनप रहे तो बीमारी कम रहेगी। नंबर टू होता है स्पेशल डाइटरी फैक्टर्स। जितने भी मोटे अनाज है उसमें न केवल antioxidant, anti inflammatory, antibiotic property है, अपितु ये ग्लूटेन फ्री है। तो जो लोग सीलियक डिसीज से पीड़ित है उनके लिए तो ये वरदान है, ये ग्लूटेन फ्री है। इसमें जो तत्व है वो कोई भी पेशेंट ले सकते हैं। नंबर थ्री पॉइंट है कि ये फार्मर्स के लिए बहुत ही उपयुक्त है क्योंकि इसमें पानी भी कम लगता है इन फसल को और इसमें फर्टिलाइज़र भी कम लगता है और तो और इसका प्रोसेसिंग भी बहुत कम है। नंबर चौथा इम्पोर्टेंट पॉइंट है इसके लिए, ये इन्वायरमेंट फ्रेंडली है, मतलब कि पॉल्यूशन कम होता है और ये फसल कटने के बाद ज़्यादा कचरा भी नहीं बचता है, कार्बन अवशेष भी कम बने रहते हैं। तो फार्मर्स के लेवल पे इन्वायरमेंट के तरह से देखा जाए, पेशेंट के लिए देखा जाए तो डायबिटीज़, हार्ट की बीमारियों को बचने में, बचाने में ये जो मोटा अनाज है उसका बहुत ही अच्छा रोल है। लेकिन एक बात और मैं बताना चाहूँगी, इसमें कुछ तत्व होते हैं जैसे फिनॉल, पॉलीफिनॉल, टैनिन, ये क्या करते हैं कभी-कभार मिनरल्स का अब्सॉर्प्शन कम कर देते हैं और अच्छे विटामिन के अब्सॉर्प्शन को भी रोक सकते हैं। कभी-कभार आयोडीन की डिफिशियंसी से जैसे कि गॉइटर या फिर थायराइड की बीमारी भी आ सकती है। तो इन चीज़ों को बचने के लिए आपने क्या करना है, प्रोसेसिंग को अपनाना है। वैसे तो प्रोसेसिंग बहुत प्रकार की होती है, परंतु इम्पोर्टेंट तरीका होता है जिससे आपको फ़ायदा होगा वो है सोकिंग, पानी में अनाज को गला के रखना। दूसरा होता है फर्मेंटेशन, तीसरा होता है जर्मिनेशन। जब भी इन तीन प्रोसेस से आपका अनाज, स्पेशली मोटा अनाज निकलता है तो उसमें अच्छे तत्व बढ़ जाते हैं और ख़राब तत्व कम होने लगते हैं। तो याद रखिए, Millets आपकी हेल्थ के लिए वरदान है, सिर्फ थोड़ा सा इस्तेमाल करने का तरीका आप संभल के लें। Thank you so much.